एक और नया दिन, एक और नई गाड़ी। आज हम खड़े हैं maruti suzuki की शोरूम में और हमारे सामने खड़ी हुई है नई चमचमाती हुई swift, जिसका आज हम रिव्यू करेंगे और जानेंगे इसके अंदर आपको क्या-क्या और कौन-कौन से फीचर मिलने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, इसका रिव्यू शुरू करते हैं और देखते हैं इसमें आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको हैलोजन हेडलैम्प मिल जाएंगे टर्न इंडिकेटर के साथ। इसके नीचे आपको मिल जाएगा फॉग लैम्प, जो इसका थ्रो काफ़ी अच्छा है इस गाड़ी में। यहाँ पर आपको मिल जाता है क्रोम फिनिश में सुजुकी का लोगो, इसके नीचे क्रोम की पट्टी भी मिल जाती है आपको। यहाँ पर भी लेफ्ट साइड में भी आपको सेम लाइट और इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं। ये देखिए गाड़ी बहुत ही ज़्यादा प्यारी लग रही है चारों तरफ से दोस्तों। कुछ भी कहो, swift का कोई भी जवाब नहीं। इसका इंजन बहुत ही ज़्यादा रिलायबल है। इसमें आपको अलॉय व्हील मिल जाते हैं, ड्यूअल टोन नहीं आते, इसमें सिंपल अलॉय आते हैं जो कि बहुत ही प्यारे लगते हैं। साइड से ये गाड़ी और भी ज़्यादा अच्छी लगती है। यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड के ओ आर वी एम मिल जाते हैं टर्न इंडिकेटर के साथ। यहाँ पर से ये गाड़ी खुलती है। यहाँ पर आपको swift की बैजिंग देखने को मिल जाएगी। इसके नीचे आपको काफ़ी अच्छे क्रोम फिनिश के साथ swift लिखा हुआ मिल जाता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है गाड़ी में। ये देखिए यहाँ पर आपको swift की बैजिंग भी देखने को मिली होगी। ये देखिए दोस्तों, कुछ इस तरीके से लगती है ये गाड़ी साइड से। यहाँ पर आपको इसके डोर हैंडल मिल जाते हैं पीछे के लिए। ये देखिए, जो कि कुछ इस तरीके से खुलते हैं। एरोडायनेमिक बनाई गई है इस गाड़ी को। तो चलिए दोस्तों, इस गाड़ी को अब पीछे से देखते हैं कि आपको इसके पीछे में क्या-क्या देखने को मिलेगा। सबसे पहले पीछे इसका बहुत ही प्यारा लुक देखने को मिल जाता है आपको, जो कि मारुति गाड़ी में सबसे ज़्यादा प्यारा लुक इसी गाड़ी का है। यहाँ पर आपको एफ एम देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको डिफॉगर मिल जाता है एल ई डी रिफ्लेक्टर में। ये देखिए यहाँ पर इसके पीछे के वाइपर मिल जाते हैं जो कि बहुत ही बड़े हैं। यहाँ पर आपको सुजुकी का लोगो मिल जाता है क्रोम फिनिश में। यहाँ पर swift की बैजिंग देखने को मिल जाती है। यहाँ पर इसके टेल लाइट मिल जाते हैं, जिसमें आपको तीनों ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, रिवर्स इंडिकेटर और रेड लाइट, तीनों ऑप्शन आपको आसानी से मिल जाते हैं। यहाँ पर आपके पार्किंग सेंसर और कैमरा मिल जाते हैं। ये देखिए चार पार्किंग सेंसर और एक कैमरा मिल जाता है। यहाँ पर नंबर प्लेट लगाने की जगह मिल जाती है। ये देखिए पीछे से कुछ इस तरीके का बहुत ही प्यारा लोगो देखने को मिलता है आपको। तो चलिए दोस्तों, इसका बूट खोल कर देखते हैं कि आपको इसमें कितना स्पेस देखने को मिलेगा। सबसे पहले इसके बूट में आपको मिल जाएगी पार्सल ट्रे। यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा इंसुलेशन देखने को मिल जाता है, जिसका मटेरियल काफ़ी अच्छा है। इसमें आपको हाइड्रोलिक ऑफर कर दिए जाते हैं। ये देखिए यहाँ पर स्पेयर व्हील है इसके, यहाँ पर इसके किट है। नीचे आपको सभी चीज़ मिल जाएंगे जो कि गाड़ी में उपयोग किए जाते हैं। ये देखिए बूट बहुत ही बड़ा है दोस्तों, इसमें आप आसानी से बहुत लोगों का सामान रख सकते हैं। ये देखिए आपको यहाँ पर स्पेयर व्हील मिल जाते हैं जो कि ट्वेल्व इंच का है। ये देखिए यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे स्पेस मिल जाती है इस गाड़ी के अंदर। यहाँ पर आपको लाइट मिल जाता है रात में गाड़ी में सामान रखने के लिए।
दिन में तो ये पता नहीं चल रहा है कि कितना लाइट है, लेकिन रात में ये काफ़ी ज़्यादा थ्रो करते हैं लाइट के मामले में। इसको चलिए दोस्तों बंद कर देते हैं और आगे की तरफ चलते हैं कि आपको इसमें क्या-क्या देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं और बैठ कर देखते हैं कि आपको इसमें कितना कंफर्ट और कितनी स्पेस देखने को मिल जाती है। सबसे पहले इसमें आपको ब्लैक कलर के डोर मिल जाते हैं जो कि बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी के यूज़ किए जाते हैं मारुति की गाड़ियों में। यहाँ पर आपको क्रोम फिनिश में डोर हैंडल मिल जाते हैं, लॉक अनलॉक के बटन, यहाँ पर आपको डोर हैंडल मिल जाते हैं। काफ़ी अच्छा मटेरियल यूज़ किया गया है। विंडो अप डाउन के बटन, बॉर्डर होल्डर मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको स्पीकर मिल जाता है गाना सुनने के लिए। ये देखिए दोस्तों बहुत ही प्यारी गाड़ी है। तो चलिए दोस्तों उस तरफ से बैठकर देखते हैं कि आपको इसके अंदर क्या-क्या देखने को मिलेगा। ये देखिए दोस्तों बहुत ही प्यारी लुक आती है swift की। जिसे swift पसंद है ना वो और बाकी गाड़ियाँ पसंद कर ही नहीं सकता है। यहाँ पर भी आपको ब्लैक फिनिश में डोर मिल जाते हैं जो कि बहुत ही प्यारे लगते हैं। क्रोम फिनिश में डोर हैंडल, लॉक अनलॉक के बटन, विंडो अप डाउन के बटन्स मिल जाते हैं यहाँ पर आपको। ये देखिए दोस्तों डोर हैंडल, यहाँ पर स्पीकर, सभी ऑप्शन आपको यहाँ पर आसानी से अवेलेबल हो जाते हैं। ये देखिए दोस्तों सीट में काफ़ी अच्छा मटेरियल यूज़ किया गया है। ब्लैक लेदर की सीट है जो कि बहुत गर्म करती है। यहाँ पर आपको हेड रेस्ट मिल जाते हैं जिससे आपके सर को आसानी से आराम मिलेगा। ये देखिए दोस्तों बहुत ही प्यारी गाड़ी है। ये देखिए यहाँ पर आपको सीट बेल्ट के ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको ग्रैब हैंडल्स मिल जाते हैं जिससे आपको चढ़ने उतरने में कोई भी परेशानी नहीं होगी। चारों तरफ आपको ग्रैब हैंडल दिए जाते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों इसका पीछे से डैशबोर्ड कुछ इस तरीके का दिखता है। इसका बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी का डैशबोर्ड देखने को आपको मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों इसके को ड्राइवर वाली सीट पर बैठ के देखते हैं कि आपको इसमें क्या-क्या देखने को मिलेगा। सबसे पहले ब्लैक फिनिश में डोर मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको डोर हैंडल मिल जाते हैं क्रोम की फिनिश में। यहाँ पर लॉक अनलॉक के बटन मिल जाते हैं। ये देखिए यहाँ पर आपको विंडो अप डाउन के बटन मिल जाते हैं। इसमें काफ़ी अच्छा मटेरियल यूज़ किया गया है। इसके अंदर आपको स्पीकर भी मिल जाते हैं जो कि काफ़ी अच्छे आवाज़ देते हैं इस गाड़ी में। यहाँ पर आपको बॉर्डर होल्डर मिल जाता है। काफ़ी अच्छी गाड़ी दोस्तों। यहाँ पर आपको एसी वेंट्स देखने को मिलते हैं। ये देखिए दोस्तों इसको ऊपर नीचे आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एयर बैग भी मिल जाता है। ये देखिए इसका दोस्तों इसका ग्लव बॉक्स उतना बड़ा नहीं है, सबसे बड़ा मैं आपको दिखाऊंगा कौन सी गाड़ी का है। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको एसी वेंट्स भी मिल जाते हैं। ये देखिए सारे फीचर आपको यहीं पर उपलब्ध हो जाते हैं। यहाँ पर आपको सन वाइजर मिल जाते हैं मिरर के साथ, जिसमें आप अपना फेस आसानी से देख सकते हैं। यहाँ पर आपको ग्रैब हैंडल मिल जाते हैं। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको काफ़ी बड़ी गाड़ी देखने को मिलती है इसके मुकाबले। यहाँ पर ये देखिए दोस्तों काफ़ी अच्छा मटेरियल यूज़ किया गया, काफ़ी लेग स्पेस है इसके अंदर। ये देखिए आप बिल्कुल कंफर्टेबली आसानी से बैठ सकते हैं इसको।
रिक्लाइन कर सकते हैं, आप आगे पीछे बिल्कुल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसके ड्राइवर सीट पर बैठ कर देखते हैं आपको क्या-क्या फील होता है और कैसे-कैसे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसकी ड्राइवर सीट पर बैठते हैं और देखते हैं कैसा फील होता है आपको। सबसे पहले यहाँ पर आपको डोर मिल जाते हैं ब्लैक कलर के फिनिश में, क्रोम फिनिश में आपको डोर हैंडल मिल जाते हैं, लॉक अनलॉक के बटन। यहाँ पर आपको विंडो के सारों कंट्रोल्स मिल जाते हैं। गाड़ी को लॉक अनलॉक आप बिल्कुल यहीं से कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। काफ़ी अच्छा मटेरियल यूज़ किया गया है इसके अंदर। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको स्पीकर भी मिल जाते हैं। इसके सीट को आप मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, इसका सीट ये आगे हो गया है, ये पीछे भी हो गया, जितना चाहे उतना रिक्लाइन कर सकते हैं आप इसे। आप इनको बिल्कुल आसानी से आगे पीछे भी कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, बहुत ज़्यादा आगे और बहुत ज़्यादा पीछे हो जाती है गाड़ी। यहाँ पर आपको सन वाइजर मिल जाएंगे ड्राइवर की सीट पर। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको लाइट के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। ये देखिए, लाइट ऑन ऑफ आसानी से आप बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको day night O R P M मिल जाते हैं। ये देखिए दोस्तों, जो कि बहुत ही बड़ा है। यहाँ पर ये देखिए दोस्तों, इसके चार्जिंग पोर्ट मिल जाते हैं, टाइप सी और केबल वाले, यूएसबी दोनों पोर्ट मिल जाते हैं यहाँ पर। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको कप होल्डर मिल जाते हैं दो। यहाँ पर आपके मैनुअल गियर शिफ्ट देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही प्यारा है। ये देखिए, यहाँ पर इसके चाबी रखने की जगह है। ये यहाँ पर आपको हैंड ब्रेक मिल जाता है कप होल्डर के साथ। ये इसके हैंड ब्रेक बहुत ही अच्छी क्वालिटी का यूज़ किया गया है। इसका स्टीयरिंग कुछ इस तरीके का दिखता है दोस्तों, जिसे आप देखकर बिल्कुल अंदाज़ा लगा सकते हैं कि गाड़ी ये कितनी प्रीमियम है। इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कुछ इस तरीके का दिखता है। इसमें आपको पचासी किलोमीटर चली हुई गाड़ी दिख रही होगी। इसका आरपीएम, इसका टॉप स्पीड, इसके सारे फंक्शन यहाँ पर आप आसानी से देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, अट्ठाईस डिग्री हो रही है, बाहर नौ बज के आठ मिनट हो रहा है। यहाँ पर फ्यूल भी लगा हुआ है, फ्यूल मांग रही है गाड़ी। दो सौ दस किलोमीटर प्रति लीटर के एवरेज दे रही है, इक्कीस किलोमीटर के एवरेज दे रही है। यहाँ पर क्रूज कंट्रोल के ऑप्शन दिख जाते हैं। यहाँ पर सारी स्टीयरिंग में आपको कंट्रोल आसानी से मिल जाते हैं। ये देखिए दोस्तों, यह टॉप वेरिएंट है। यहाँ पर आपको एसी के वेंट्स मिल जाते हैं। ये यहाँ पर आपको 10 इंच के टच स्क्रीन डिस्प्ले मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा है। ये थोड़ा लैग फील कराते हैं आपको, लेकिन उतना नहीं कराते जितना मैं आपको बता रहा हूँ। यह देखिए, हाँ लैग करता है दोस्तों, देखिए बहुत ही स्लो काम करता है। ये देखिए, ये सारे फंक्शन यहीं से मैनुअली आप टच करके यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, गाना कनेक्ट करके गाना चला सकते हैं, फ़ोन लगा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आपको इस गाड़ी में। बिल्कुल सही गाड़ी है दोस्तों, अगर आपका बजट दस लाख रुपए है तो। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको एसी के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। ये देखिए, यहाँ पर एसी वेंट्स मिल जाते हैं, एसी के कंट्रोल्स भी आपको यहीं पर देखने को मिल जाते हैं। बहुत ही प्यारी गाड़ी है दोस्तों। अब इसके बाद आपको यहाँ पर पेट्रोल डालने की जगह देखने को मिलेगी, जो कि इस तरीके से खुलती है। यहाँ पर आप पेट्रोल डाल सकते हैं। तो ये थी दोस्तों Maruti Suzuki Swift का रिव्यू, जो कि टॉप वेरिएंट है। इससे टॉप कोई सा वेरिएंट नहीं आता है, इसमें मैनुअल है, आपको ऑटोमेटिक ही ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।